फिर ये आपके नहीं है ये गाने, कुर्ती भी गिल्ली गिल्ली और वो मंजी दे विच डांग फेरदा, आपके नहीं है?
अल्लाह माफ़ करे, मैं तो भाई लिखते नहीं है मेरी ज़िंदगी। मैंने एक नज़म लिखी थी, वो कश्मीर के मौजू पर लिखी थी।
अच्छा,
मैं तो सिर्फ डायलॉग लिखता हूँ और कहानी लिखता हूँ, that's all.
नूरीन आता है ना, ठीक है, उस पर ना थोड़ा सा शक होता है कि ना देखें जैसे वो बंदे को देखकर कहता है सोनिया, ठीक है, फिर उसकी कोई हीरोइन नहीं होती, वो चाहता है कि कोई बंदा उससे मारे।
देखें, दो किस्म के आदमी होते हैं दुनिया में। एक आदमी होता है जो मैदान में उतरता है लड़ने के लिए, एक आदमी होता है जो मैदान में उतरता है मरने के लिए। दोनों की ज़ुबान में फ़र्क, जो लड़ने के लिए आता है वो नॉर्मल होता है, जो मरने के लिए आता है वो अब नॉर्मल होता है।
चलो ऐसे कर तो मैं बनाता हूँ, लिख आप लें, उसका नाम मैं रखना चाहता हूँ कोला जट। कोला जट मेरा नाम होगा, उसमें ना शेख शरीफ होगा।
नहीं, मैं नहीं लिखूँगा वो, ये मैं मेरे मकाम से नीचे की बात है।
नहीं,
कौला जट कोई और राइटर लिख रहे, मैं नहीं लिखूँगा।
अच्छा, नहीं।
मैं जब लिखूँगा maula jatt ही लिखूँगा।
MYK news की वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन को क्लिक कीजिए ताकि आप हमारी आने वाली वीडियो से बाखबर रह सकें।
अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं sheikh qasim और आप देख रहे हैं MYK News TV। आज मैं जिस शख्सियत के साथ बैठा हूं, ये वही हाथ है सर, आप हाथ थोड़ा सा ऊपर करेंगे, हाँ ये वही हाथ है जिन्होंने Maula Jatt ही नहीं लिखी, लेजेंड ऑफ maula jatt भी लिखी है। मेरे साथ मौजूद है बहुत फेमस राइटर nasir adeeb साहब। nasir adeeb कैसे सर?
मैं बिल्कुल ठीक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। वो Maula Jatt भी ठीक है, लेजेंड ऑफ maula jatt भी ठीक है, वहशी जट का भी नाम ले लें, आगाज़ तो वो था।
वैसे सर, हाँ ये सर मुझे कुछ लोग कहते हैं, बल्कि आपके बारे में यह अफवाह उड़ाई जाती है, ठीक है, पता नहीं मजाक से या फिर जानबूझ के, कि आपने 400 से ज़्यादा फिल्में लिखी हैं। ये कैसे पॉसिबल हो सकता है? एक इंसान नहीं लिख सकता 400 से ज़्यादा फिल्में।
इंसान ही काम करते हैं मेरे ख्याल में, इंसान ही लिखने का काम करते हैं, जानवर तो नहीं लिखते। मेरी 413 फिल्में रिलीज़ हो चुकी हैं।
413 फिल्में
ये 413वीं फिल्म थी the legend of Maula Jatt. 73 फिल्में तो मेरी एक डायरेक्टर के साथ हैं, सूदी भट्ट के साथ।
एक अगर बंदे को, ठीक है, एक फिल्म लिखने में एक साल लगता है, तो फिर आपकी 413 साल उम्र है।
नहीं, मैं उम्र का अगर फिल्म से हिसाब देखें तो फिर तो 7.75 साल से भी थोड़ी है, लेकिन ये है कि एक साल में तो पता नहीं कौन सी फिल्म है, मैंने तो एक साल में 50-50, 60-60 फिल्में लिखी हैं भाईजान।
तो मुझे बताओ, आप 24 घंटे उठे रहती हैं या फिर आप ऐसे शुरू होते हैं और घंटे में फिल्म लिख देते हैं?
नहीं, ऐसी बात नहीं है। मैं जब हमारी इंडस्ट्री का रूह था उस वक्त तो ये था कि मैं 22 घंटे भी मुसलसल काम किया है, लेकिन 22 घंटे के बाद फिर मैं सोता था तो 8 घंटे नींद पूरी ले लेता था। उसके बाद फिर मैं 22 घंटे के लिए अलर्ट हो जाता था।
तो बस अल्लाह ताला ने आमद दी, हिम्मत दी। वैसे मानता कोई नहीं है, लेकिन ये हकीकत है।
अच्छा, ये जो आपका नाम nasir adeeb है, ये जो अदीब है ये आपके अदब में होने की वजह से रखा गया या आप वैसे आपका नाम अदीब ही है?
नहीं, ये मेरे मुर्शिद ने मेरा नाम रखा था नासिर, क्योंकि nasir adeeb मेरा ओरिजिनल नाम नहीं है, तो नासिर उन्होंने रखा था, तो अदीब मैंने उनसे इजाज़त लेकर साथ खुद लगा लिया था।
ठीक है।
मैं खुद साख्ता अदीब हूँ।
हाँ हाँ सर आप तो मुझे बड़े नॉर्मल किस्म के लग रहे हैं, मगर जो आपके डायलॉग होते हैं मुझे लगा था आप बोलते भी वैसे ही होंगे, ओए तुम क्या कर रहे हो और इस तरह से चीज़ें।
नहीं, वो ऐसे ना, जो गरजते हैं वो बरसते नहीं, जो बादल खामोशी से है वही बरसता है। तो मैं बड़ा धीमा आदमी हूँ वैसे। मैंने आज तक जेल नहीं देखी, मैंने आज तक थाना नहीं देखा। तो फिल्में जितनी लिखी सब में जेल भी है, थाना भी है।
तो आपकी सोच फिर ऐसी क्यों है? हाँ क्या?
ये मेरी ऑब्जर्वेशन है और अल्लाह ताला की अता है, क्योंकि मैं जिस माहौल में पल कर जवान हुआ, मेरे गांव में मेरे सारे भाई, मेरी बहनें, माँ बाप सब चिट्टे अनपढ़ थे और हमारी दुश्मनियाँ भी थीं जो साल आ साल चली, उसमें कत्ल भी हुए, उसमें जेलें भी हुई, कैद भी हुई, तारीख़ें भी भुगती।
हाँ
तो ये सारा माहौल मैंने इतना देखा हुआ। मैं भाई जाते थे या रिश्तेदार जो कैद होकर थाने में, तो उनकी हम रोटी भी लेकर जाते थे, फिर जेल में भी उनकी रोटी लेकर जाते थे, फिर अदालतों में भी उनसे। तो वहशी जट आपने देखी मेरी फिल्म?
जी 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 जी।
वहशी जट में कचहरियों के बाहर दोनों पार्टियों का सीन है ना, जिसमें वो Maula Jatt कहता है विलन से, उनकी बहन से कि इन्होंने देसी घ्यो खुआया कर कि जट जदों इन्हां दी धौण लावे तो कुछ लहू ते वगे।
हाँ हाँ यस यस,
ये डायलाग मैंने ओरिजिनल सुने हुए हैं आमने सामने बैठ के।
ठीक। कुछ लोग ये भी कहते हैं कि सुल्तान राही को स्टार बनाया आपके ही डायलॉग और आपके ही लिखी हुई फिल्मों ने।
नहीं सर, ये कुछ ज़्यादा है। सुल्तान राही को मैंने स्टार नहीं बनाया, स्टार तो उसको अल्लाह ने बनाया। मेरे पास जब वो आया तो वो बशीरा फिल्म लग चुकी थी, वो सुपर हिट था, लेकिन उसके ऊपर फिर एक दौर ऐसा आया था जिसमें वो नो वेयर हो गया, फिर उसको नई ज़िंदगी मिली वहशी जट से। आप ये कह सकते हैं कि मेरी फिल्मों से सुल्तान राही के नाम और मकाम में निखार आया, एक वक़ार आया, एक मकाम बना, इसमें कोई शुबा नहीं। लेकिन स्टार वो पहले से था।
अच्छा, ये जो इनकी फिल्में थीं जो आपकी जो लिखी हुई थी फिल्में, उनके सॉन्ग्स भी आप लिखते थे या कोई और लिखता था? क्योंकि अच्छा, फिर ये आपके नहीं है ये गाने कुर्ती भी गिल्ली गिल्ली और वो मंजी दे विच डांग फेरदा, आपके नहीं है?
नहीं, मैंने तो शेर कभी लिखे नहीं है, वो शायर लिखते हैं। अल्लाह माफ़ करे, मैं तो भाई लिखते नहीं है। मेरी ज़िंदगी मैंने एक नज़म लिखी थी, वो कश्मीर के मौजू पर लिखी थी।
अच्छा
मैं तो सिर्फ डायलॉग लिखता हूँ और कहानी लिखता हूँ, that's all.
Sir चलें लेजेंड ऑफ maula jatt की तरफ आते हैं, ठीक है। आपने पिछली maula jatt भी लिखी, लेजेंड ऑफ maula jatt भी लिखी, मुझे तो उसमें डिफरेंस काफ़ी लगा। आपको लिखते हुए क्या फ़र्क महसूस हुआ और आपने क्या फ़र्क रखा है?
ये वहशी जट के सारे किरदार हैं जो maula jatt में थे। उसमें मौला भी था, मुखो भी थी, दानी भी थी, गाड़ी भी था, वो सारे किरदार इसमें। मलकानी भी थी, मलकानी दारुनतनी के रूप में होगी। वहशी जट में भी वो मगरूर एक लड़की थी। तो maula jatt आ गई, उसके बाद वहशी जट आ गई। जब वहशी जट थी 73 में, 75 में रिलीज़ हुई, आप उस वक्त थे?
नहीं
अच्छा, 79 में कितने साल के थे?
नहीं, मैं तब भी पैदा नहीं हुआ था।
तो मुझे ये बताएं, जब पैदा नहीं हुए थे उस वक्त की फ़िल्म को आप भूल जाएं। ये फिल्म मैंने उनके लिए अभी 2022 में, ये मैंने आपके लिए लिखी है फिल्म। वो फिल्म आपके बाप के लिए थी जो maula jatt थी, और जो वहशी जट थी वो आपके दादा के लिए थी।
ठीक है, यानी यंग लोगों के लिए लिखी है।
जी, आज की नस्ल के लिए लिखी है, यंग लोगों के लिए से मुराद ये नहीं।
हाँ, आज के। अच्छा मुझे बताएं, बिलाल ने फर्स्ट टाइम आपको अप्रोच किस तरह की है?
नहीं, मैं पंजाब यूनिवर्सिटी में उस पर लेक्चर था, तो मुझे एक खातून का फ़ोन आया कि हम फिल्म बनाना चाहते हैं। मैंने कहा जी बिस्मिल्लाह।
कितने साल पहले की बात है?
2016 की बात। तो फिर कहने कि मेरा डायरेक्टर है बिलाल लशारी साहब, वो आपसे मिलेंगे। फिर बिलाल का फ़ोन आया, फिर हमारी ये मैकडोनल्ड में, ये जो मेन बुलेवार्ड पे मैकडोनल्ड है, यहाँ मुलाकात हुई। तो उसने कहा जी मैं maula jatt को बनाना चाहता हूँ। मैंने कहा maula jatt को बना के आप क्या करेंगे? maula jatt एक संगे मील है, उसको क्यों बनाना चाहते हैं? तो उसने कहा नहीं, मैं वो करेक्टर लेके ना नए अंदाज से बनाना चाहता हूँ। मैंने कहा जी ठीक है। तो मैंने फिर उसे कहा, कहने का आप उस पर मुझे कहानी लिख कर दें। मैंने कहा ठीक है। मैंने कहानी लिख के इंटरवल तक सुनाई, उसकी समझ में नहीं आई, उसको पसंद नहीं आई। तो उसने फिर 2-3 महीने 4 महीने के बाद मुझे कहा कि मैंने कुछ लिखा, आप सुन लें। उसने मुझे सुनाई तो मैं समझ गया। मैंने कहा सर वही किरदार हैं जो मैंने लिए थे, सीक्वेंस भी तकरीबन वही हैं जो मैंने लिए थे, लेकिन आपने उन सीक्वेंस को बदल दिया और बदल के आपने वो अप टू डेट कर दिया आज के दौर में। तो मैं समझ गया कि मैं 80 के दौर की आपको कहानी सुनाई थी, आपको पसंद नहीं आई क्योंकि आप 2016 में जी रहे हैं। तो बिल्कुल ठीक है, मैं आपको आपके मेरे पीछे आप नहीं लगे, इस फिल्म में मैं आपके पीछे लग जाता हूँ, मैं अप टू डेट करता हूँ अपने आप को। लिहाजा फिर मैं उनके साथ मिला, फिर हमने मिल के उस कहानी को फाइनल किया।
अच्छा मुझे बताएं, सरवर भट्टी से इजाज़त ली थी या आपको शक था कि वो केस ना कर दें, कुछ ऐसा आपने सोचा था उस वक्त तक?
नहीं, सरवर भट्टी से मुझे इजाज़त लेने की क्या ज़रूरत है, ये मेरे अपने किरदार थे, मैंने फिल्म लिख दी। सरवर भट्टी का झगड़ा तो अपने टाइटल पर था कि उसकी फ़िल्म का नाम maula jatt था, हालांकि वो भी maula jatt मैंने रखा था। वो जो आइडिया लेकर आया था फिल्म बनाने के लिए, उसका नाम बग्गा भट्टी था।
मगर नाम तो चेंज कर दिया था, तो फिर उन्हें क्यों इस
नहीं, नाम नहीं ना चेंज किया, नाम तो वही maula jatt पे था ना।
वो कहता था आप Maula Jatt नाम ना रखें तो जो मर्ज़ी फिल्म बना लें। प्रोड्यूसर की ज़िद थी कि मैंने नाम Maula Jatt ही रखना है, तो वो इस बात पर फिर वो अदालत में केस भी चला और फिर आप कंप्रोमाइज़ भी हो गया, फिर मेरे ख्याल में कुछ लेना देना भी हो गया।
सरवर भट्टी से आपकी बड़ी अच्छी दोस्ती, तो आपने उन्हें मनवाया नहीं कि फिल्म लेट हो रही है, इतना लेट ना करो?
नहीं, मैंने बिलाल से ये कहा था जिस वक्त सबसे पहले सरवर भट्टी ने नोटिस दिया तो मैंने बिलाल से कहा था कि बिलाल साहब मैं आपका ये मसला जो है ना एक सिटिंग में हल कर सकता हूँ, आप इस तरह करें कि मुझे थोड़े से पैसे दे दें, 2 लाख रुपया दे दें। तो पता नहीं उन्होंने वकील की शय पर किया या उनकी अपनी ज़िद, उसने कहा नहीं नासिर साहब आप इस मसले में ना पड़े। मैंने कहा जी ठीक है। उसके बाद फिर मैं नहीं पढ़ा।
अच्छा, एक चीज़ मुझे बताएं कि जो डायलॉग थे आपको उन सब अपने कैरेक्टर में लेजेंड ऑफ Maula Jatt में किसके डायलॉग और किसके पसंद आया कि आपको मज़ा आया कि उसके डायलॉग लिखने में?
नहीं, मैं तो जब काम करता हूँ ना सर तो मैं एंजॉय करके काम करता हूँ, मैं इसे मजदूरी नहीं समझता। अगर मैं मजदूरी समझता होता तो शायद मैं आज इस मकाम पर भी ना होता। मैं मज़ा लेके काम करता हूँ, एंजॉय करता हूँ और हर करैक्टर के हर जुमले को मैं उतनी अहमियत देता हूँ जितना कोई किसी बहुत बड़े करैक्टर का जुमला। उसकी वजह ये है कि बड़े कैरेक्टर का जुमला लिखते हुए इतनी मुश्किल नहीं आती जितना मामूली कैरेक्टर का जुमला लिखते हुए, क्योंकि उसको उस फिल्म का हिस्सा भी बनाना होता है और हर कैरेक्टर की अपनी ज़ुबान होती है। जो मज़दूर की ज़ुबान या लहजा होता है वो मालिक का नहीं होता। बाज़ राइटर अक्सर फिल्म लिखते हुए एक ही लहजे में बात करते हैं। मैं पाकिस्तान में बहुत बड़े राइटर हैं शान के वालिद रियाज शाहिद साहब, और वो बेपनाह अच्छे जुमले लिखते थे, बड़े मशहूर भी थे। मैं उनको आज तक राइटर नहीं मानता और इसीलिए नहीं मानता, ये नहीं कि वो राइटर बहुत अच्छे जुमले लिखे, बेपनाह लिखे, मशहूर भी हुए, हिट भी हुए, लेकिन मैं नहीं मानता इसलिए कि उन्होंने जब भी लिखा एक ही स्टाइल में लिखा कि उन्होंने ये कभी तमीज़ नहीं की कि यार ये आदमी अनपढ़ है, ये क्यों कैसे बोलेगा। उनके मुकाबले में हज़ीर कादरी साहब हैं जिनको मैं पंजाबी फिल्म इंडस्ट्री का शेक्सपियर मानता हूँ। आप उनकी फिल्में देखें, मज़दूर मज़दूर की ज़ुबान बोलेगा, जगीरदार जगीरदार की ज़ुबान बोलेगा, पुलिस वाला अपनी ज़ुबान बोलेगा, औरत बोलेगी तो उससे अपनी साइकी होगी, हर कैरेक्टर अपने हिसाब से बोलेगा।
अच्छा, उन्होंने मुझे ना जो ये नूरी नाथ है ना, ठीक है, उस पर ना थोड़ा सा शक होता है कि ना देखें जैसे वो बंदे को देखकर कहता है सोनिया, ठीक है, फिर उसकी कोई हीरोइन नहीं होती, वो चाहता है कि कोई बंदा उससे मारे, तो मुझे शक होता है कि यार वो थोड़ा सा नॉर्मल नहीं है, तो ये क्यों ऐसे मुझे लगता है? आपको कभी लगा ऐसे नूरी नाथ?
नहीं, वो मैं आपको बताऊं, जो भी आदमी देखे, दो किस्म के आदमी होते हैं दुनिया में। एक आदमी होता है जो मैदान में उतरता है लड़ने के लिए, एक आदमी होता है जो मैदान में उतरता है मरने के लिए, दोनों की ज़ुबान में फ़र्क, जो लड़ने के लिए आता है वो नॉर्मल होता है, जो मरने के लिए आता है वो अब नॉर्मल होता है। तो नूरी नाथ का करेक्टर ऐसा था, वो कहता था या मेरे कोई शौक है, या मार दे मैं या मार दे।
उसकी हीरोइन क्यों नहीं कोई ऐड की आपने?
किसकी? कोई इस काबिल ही नहीं कि जो नूरी नाथ के कभी कोई उसके काबिल, जब लड़की कोई मिलेगी ज़िंदगी में, कोई आगे बनेगी तो हो सकता है कोई लड़की मिल जाए, लेकिन मुझे ये बताएं कि ऐसे आदमी के लिए कौन सी लड़की चाहिए जो उससे भी ज़्यादा अब नॉर्मल हो।
नूरी नत की। हाँ ये भी है,
तो वो एक अलग कहानी फिर बन जाती, फिर मौले की नफ़ी हो जाती।
ठीक है। अच्छा मुझे बताएं, Maula Jatt 2 आने का कोई चांस है या
Maula Jatt 2 तो आ गया ना, अब Maula Jatt 3 की बात करें आप।
नहीं? वही इसी का part 2, legend of Maula Jatt 2।
ये मैं नहीं कह सकता जी, जब Maula Jatt बनी थी तो उस वक्त भी कभी सोचा नहीं था कि इसका पार्ट 2 बनेगा। हालांकि मैंने लिखी थी जट लंदन, उसका चूँकि वाइंड अप जो था वो लंदन में था और यूनुस मलिक साहब ने इस्लामाबाद में पिक्चराइज़ किया, और गलती ये कर दी कि वो गाड़ियाँ जो एक्सपोज की उन पर इस्लामाबाद की गाड़ियों के नंबर थे, तो वो लोगों ने लाइक नहीं किया। लेकिन उस फिल्म ने बेपनाह बिजनेस किया, बहुत अच्छी गई थी, लेकिन वो उस तरीके से निखर के सामने नहीं आई। ये निखर के सामने आ गई, इसको अब आप पार्ट 2 समझ लें। अब नहीं पता कि पार्ट 3 कोई बनाता है या नहीं।
मैं चाह रहा हूँ जो अगला पार्ट आप बनाए वो कॉमेडी फिल्म बनाए, तो आप Maula Jatt कॉमेडी बना सकते हैं?
नहीं, मैं नहीं बनेगा, मैं अपनी फिल्म की पैरोडी मैं नहीं करूँगा।
चलिए ऐसे करता हूँ, मैं बनाता हूँ, लिख आप लें, उसका नाम मैं रखना चाहता हूँ कोला जट। कोला जट मेरा नाम होगा उसमें ना, शेख शरीफ होगा।
नहीं, मैं नहीं लिखूँगा वो, ये मैं मेरे मकाम से नीचे की बात है।
नहीं,
कोला जट कोई और राइटर लिख रहे, मैं नहीं लिखूँगा। मैं जब लिखूँगा Maula Jatt ही लिखूँगा।
अच्छा नहीं, अच्छी बात है, कोई ऐसा वो मसला नहीं है। Maula Jatt जितनी हिट होगी, आपको अंदाज़ा था कि ये फिल्म इतनी ज़्यादा हिट हो जाएगी?
बिल्कुल भी नहीं अंदाज़ा था। देखे जो आदमी लाहौर में 188 रुपये का क्लर्क हो, वो कैसे सोच सकता उसको अल्लाह ने nasir adeeb बना दिया। मैं तो ये भी कभी नहीं सोचा था। मैंने तो Maula Jatt के बारे में जब लगा था इतना पता था ये फिल्म सुपरहिट होगी, लेकिन ये कि ये फिल्म क्लासिक में शुमार हो जाएगी या संगे मील बन जाएगी या इसके डायलाग लोगों को ज़ुबानी याद हो जाएंगे, ये कभी नहीं सोचा था। इस फिल्म को भी जब लिखा तो मैं ऐसे ही सोचा था कि शायद पत्नी कुछ इसका कोई डायलाग लोगों को पसंद आ जाए ना, लेकिन सब लोगों ने डायलाग की बड़ी तारीफ़ की।
और
तो ये मैं समझता हूँ कि ये उसकी मर्ज़ी है, जिसको चाहता है इज़्ज़त देता है, फिर वो जब देता है तो फिर कोई रोक नहीं सकता।
आपको पता है इस फिल्म का मेरा फेवरेट डायलॉग कौन सा था, मगर वो कंप्लीट नहीं हुआ। मेरी पैन, हाँ वो वाला, हाँ वो आपने ही लिखा था, तो वो कंप्लीट क्यों नहीं हुआ, वो टांग क्यों हो गया वो एंड पे, वो कट कट गया था।
<laughs> जी मैंने लिखा, वो आगे गाली थी तो इसलिए काट दिया था।
अच्छा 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 अच्छा, वो गाली आपने उसमें
जी मैंने इतनी लिखा था कि इसके बाद गाली, उसके बाद उसको वो मारता तो बाहर जाके करता है।
लिखी, अच्छा यानी वो आपने उसमें स्क्रिप्ट में
मैंने इतने लिखा तेरी पैण नूं बस जाए।
बस ये लिखा, ठीक है, वो आखिरी वाला वो नहीं लिखा था। चलें कोई ऐसा मसला नहीं। काफ़ी साल से वेट नहीं कर रहे थे कि ये लेजेंड Maula Jatt कब आएगी, आप तो काफ़ी देर वेट।
मैं नहीं, पूरी आवाम वेट कर रही थी, लेकिन हालात की वजह से ये 2 साल पहले जो छोटी थी उस पर ये डेट आ गई थी, इसकी रिलीज़ थी, कोविड की वजह से रुक गई।
तकरीबन 15 लाख लोगों की डेथ हो गई है इसी टाइम पे जो भी फिल्म आते हैं, तो वो नहीं ये फिल्म देख सके।
कोई बात नहीं, जिन के नसीब में थी उन्होंने देखनी है ना। ये तो अब कोई भी गारंटी नहीं कर सकता कि अब एक फिल्म, अब राबिया फिल्म बना रही है तो साफ ज़ाहिर आज से लोग तो रोज़ ही मरते हैं ना, तो मरते
हाँ, तो वो इतना ना बंदा लेट करे कि यार बंदा मर जाए तब रिलीज़ हो।
हो सकता है जो मर गए उनको अल्लाह ताला ना दिखाना चाहता हो।
हो सकता है ये भी है, ये भी है।
हाँ, ये उसकी मर्ज़ी है।
चलें आखिरी सवाल सर, एक ना एक्ट्रेस हैं, ठीक है, उन्होंने आप पे इल्ज़ाम लगाया है कि आप उनके वालिद साहब हैं, तो मैं पूछना चाहता हूँ बात सच है कि नहीं?
कौन सी?
उनका नाम है जोया।
मेरी बेटी है, इल्ज़ाम तो नहीं है।
अच्छा जोया नासिर, अच्छा अच्छा, नहीं वो मैंने कहा कंफर्म कर।
<laughs> नहीं नहीं, मेरी बेटी ये काम करती है।
Thank you very much, आपने टाइम दिया और मुझे बड़ी खुशी हुई है। मैं हाथ मिला सकता हूँ आपका?
बिस्मिल्लाह, आप मेरा हाथ बिस्मिल्लाह।
Thank you. ये नहीं क्योंकि ये वही हाथ है, आप मुझे पता है आप हाथ से ही लिखते हैं ना फिल्म?
ये मैं हाथ से ही लिखता हूँ, हर आदमी हाथ से ही लिखता है।
नहीं, वो कुछ लोग टाइप भी करते हैं ना।
हाँ, अब टाइम का ज़माना, अब मेरे कई प्रोड्यूसर मैं लिखवा देता हूँ, वो टाइप कर लेते हैं।
हाँ हाँ
ये राबिया की जो स्क्रिप्ट है ये हमारे प्रोड्यूसर हैं, वो खुद टाइप कर रहे हैं।
सर, बहुत शुक्रिया, ये मेरी बड़ी खुशकिस्मती है कि मैं आपका Interview कर रहा हूँ।
Thank you very much.
इसी के साथ मुझे sheikh qasim को और nasir adeeb साहब को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।